नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Dhauladhar Updates में। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे कि जो Himachal Pradesh में सेंट्रल यूनिवर्सिटी धर्मशाला के लिए जो है पीएचडी की जो प्रवेश परीक्षा जो है हुई है, तो इसमें जो है कुछ सवाल जो हैं उठ रहे हैं। तो इस वीडियो में हम आज आपको बताएंगे कि जो ये प्रवेश परीक्षा जो दी गई थी पीएचडी के लिए, तो ये रद्द होगी या नहीं और किन कारणों से जो है ये रद्द होगी। तो वीडियो को पूरा देखें, तभी आपको जो है पूरी जानकारी सही से प्राप्त हो पाएगी कि क्यों जो है इसमें और क्या सवाल जो है इसमें उठाए गए हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आप तक जो है हमारी हर नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले पहुंच सके। और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये आज के न्यूज़पेपर में ये न्यूज़ आई है कि सीयू ने पत्रकारिता की पीएचडी प्रवेश परीक्षा में डाले पचास फीसदी पुराने प्रश्न। तो पूरी जानकारी डिटेल में बताते हैं आपको। Himachal Pradesh केंद्रीय विश्वविद्यालय की पत्रकारिता में पीएचडी प्रवेश परीक्षा विवादों में आ गई है। तो जो ये पीएचडी परीक्षा जो ली गई है तो ये विवादों में आ चुकी है। तो पहली मार्च को जो है हुई थी ये परीक्षा, एक मार्च 2020 को जो है ये परीक्षा ली गई थी। तो इसमें जो है प्रश्न जो है पचास फीसदी प्रश्न जो है दोहरा दिए गए हैं, जो कि प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर हैं वो एज it is ही जो है इन्होंने डाले हैं। तो अभ्यर्थियों ने आरोप लगाया कि वर्ष दो हज़ार सतारह में पत्रकारिता विषय की पीएचडी प्रवेश परीक्षा में शोध पद्धति से संबंधित एक से पचास नंबर तक जो है प्रश्न आए थे। इस बार वही प्रश्न इक्यावन से सौ नंबर तक डाले गए। इनके उत्तर के ऑप्शन तक नहीं बदले गए। तो जो उन्होंने जो प्रश्न डाले थे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के दो हज़ार सतारह में जो क्वेश्चन हुआ पेपर हुआ था, तो उसमें जो है इन्होंने ऑप्शन के जो भी हैं ऑप्शन थे वो भी इन्होंने आगे पीछे नहीं किए थे। एज it is he option जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में थे वही जो है इन्होंने कॉपी पेस्ट कर दिया है। तो पीएचडी प्रवेश परीक्षा में सौ प्रश्न पूछे थे, जिसमें पचास पत्रकारिता विषय से संबंधित और पचास शोध पद्धति पर पूछे जाते हैं। केंद्रीय विश्वविद्यालय ने इस बार चौबीस विषयों की दो सौ छत्तीस सीटों के लिए, तो दो सौ छत्तीस सीटें जो हैं इन्होंने भरनी थी, तो प्रवेश परीक्षा का आयोजन किया था, जिसमें पत्रकारिता विषय की पाँच सीटें हैं। अभ्यर्थियों ने प्रदेश सॉरी प्रवेश परीक्षा रद्द करने की मांग उठाई है। तो आगे हम बताते हैं आपको। दो हज़ार सतारह में हुई प्रवेश परीक्षा के आधे प्रश्न जो है दोहराए गए, ऑप्शन तक जो है बदले नहीं गए थे। तो अंग्रेजी माध्यम में प्रवेश आने पर सॉरी प्रश्न आने पर जो है उठाए सवाल। तो केंद्रीय विश्वविद्यालय प्रशासन हिंदी भाषा को बढ़ावा देने के दावे करता है, लेकिन धरातल पर जो है वास्तविकता कुछ और ही है। पीएचडी की प्रवेश परीक्षा के प्रश्न उत्तर सिर्फ अंग्रेजी माध्यम में थे, जिसे हल करने में हिंदी माध्यम के अभ्यर्थियों को जो है परेशानी हुई। तो सीयू के रजिस्ट्रार संजीव शर्मा ने कहा कि पीएचडी प्रवेश परीक्षा के लिए प्रश्न जो है पेपर बैंक से उठाए गए हैं। तो पेपर बैंक से जो है ये प्रश्न उठाए गए हैं। अगर 2017 के प्रश्न पत्र के अधिकतर प्रश्न आए हैं तो इस बारे मुझे जानकारी नहीं है। तो उन्होंने जो है बताया है कि अभी तक ऐसी कोई भी शिकायत या मांग नहीं आई है जिसमें पेपर रद्द की बात कही गई है। तो ये जो आपको मैंने बताया कि 2017 में जो इन्होंने पेपर कंडक्ट किया था प्रवेश परीक्षा के लिए पीएचडी की, तो वही क्वेश्चन जो है इन्होंने रिपीट कर दिए हैं। तो मैं एक जो है अपना ओपिनियन देना चाहता हूँ इस वीडियो के माध्यम से भी, और आपको जो है पूरी डिटेल जो है मैंने बता दी है कि परीक्षा जो है अभी तक जो है रद्द नहीं हुई है। तो इसके रद्द होने के चांसेस भी जो है आए हैं, तो शिकायतें आएंगी तो फिर मुद्दा उठेगा। तो पर मेरा जो ओपिनियन है कि जो ये प्रश्न जो है इन्होंने डाले हैं तो ये इन्होंने अपने कई जो हैं इसमें कमेंट नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करेंगे कि अपने चहेतों के लिए जो है रखवाने के लिए जो प्रश्न डालते हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है। तो क्योंकि पिछले कई सालों में जो है ये जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जो हैं कई कैंडिडेट्स जो हैं पढ़ जाते हैं, तो उनके जो है लक होता है कि वो प्रश्न आ जाए। तो ऐसा नहीं है कि वो अपने चहेतों को रखने के लिए जो है ये एज it is he copy paste कर देते हैं। तो बट ऐसा भी नहीं करना चाहिए इनको कि सारे ही प्रश्न जो हैं एक ही पेपर से डाल दें, तो अलग-अलग पेपर से जो है एक या दो दो क्वेश्चन जो है हर प्रीवियस ईयर पे, पेपर से जो है ये डालें तो हो सकता है। तो अब देखते हैं कि ये परीक्षा रद्द होती है या नहीं। तो अगर रद्द होगी या नहीं तो इसके बारे में भी हम जो है नोटिफिकेशन आएगी तो उसके बारे में पूरी जानकारी आप तक जो है पहुंचाने की जो है कोशिश करेंगे। तो अगर आपको ये हमारी वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें ताकि आपके दोस्तों को भी पता लग सके कि ये परीक्षा में जो है पचास फीसदी प्रश्न जो है दो हज़ार सतारह के पेपर से जो है पूछे गए थे, तो उनके जो है ऑप्शन भी जो है इन्होंने चेंज नहीं किए थे। तो आप जो है जो अगले नेक्स्ट एग्जाम आए तो आप जो है प्रीवियस ईयर पेपर जो है पढ़ के जुड़ जाएँ, क्योंकि Himachal Pradesh में जो है ये अगर प्रीवियस ईयर पेपर के क्वेश्चन नहीं डालने स्टार्ट किए इन्होंने तो आगे आगे जो है कंपटीशन और कॉम्पिटिटिव जो है होता जाएगा। तो चैनल को SUBSCRIBE करें ताकि आपको ऐसी ही अपडेट जो है हमारे चैनल द्वारा मिलती रहे। तो वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। जय भारत, जय हिमाचल।